Welcome to everyone. I will discuss the embryogenesis. Embryogenesis क्या होता है इसके बारे में मैं अभी बताया हूँ इसके प्रीवियस, प्रीवियस वीडियो में। इसमें क्या होता है, embryogenesis क्या होता है, the formation of the embryo, the process of the formation of the embryo from the, from the zygotes which is known as embryogenesis. Embryogenesis का फॉर्मेशन इन्हें डाइकाट मोनोकाट प्लांट में पाया जाता है। डाइकाट मोनोकाट प्लांट में पाया जाता है। डाइकाट प्लांट में अगर एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है तो हम उसे जो है डाइकाट embryogenesis कहते हैं। मोनोकाट में अगर एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है तो हम उसको मोनोकाट embryogenesis कहते हैं। और इस प्रकार जो है आपका डाइकाट में अगर हम बात करते हैं तो दो, those plant है, पहले what is a dicot क्या होता है, डाइकाट के बारे में हम बात करेंगे आपसे। What is a dicot? Dicot वह होता है those plant are और seed of plants have a two cotyledons, जिसमें टू कोटिलीडन हो, okay, which is known as dicot plants. Dicot plants large number of the angiospermic plant होता है। यह <coughs> बहुत से फैमिली सच एज Solanaceae, Cruciferae, Compositae, Cucurbitaceae, E T C. Very large number of the family are also occur in a dicot plants. Okay, जब embryogenesis are occur in a dicot plant में पाया जाता है तो इसको हम क्या कहेंगे, डाइकाट embryogenesis कहते हैं। ओके गाइड, अब कोटिलीडन जो होता है वो टू टाइप होता है, एपिकोटाइल होता है और हाइपोकोटाइल होता है। On the arrangement of the seed में, सीड के अरेंजमेंट, सीड में जो कोटिलीडन का अरेंजमेंट होता है उसके आधार पर हम उसको एपिकोटाइल और जो है हाइपोकोटाइल दो भागों में डिवाइड करते हैं। ओके गाइज, एपिकोटाइल क्या होता है, जब कोटिलेडन एम्ब्रियोनल एक्सिस के बेलो रहे, एम्ब्रियोनल एक्सिस के बेलो पाया जाता है तो उसको हम एपिकोटाइल कहते हैं। जब कोटिलेडन एम्ब्रियोनल एक्सिस के, sorry, the cotyledon are occurs embryo above the embryonal axis, embryonal axis के ऊपर, above, above the embryonal axis के ऊपर रहता है तो हम इसको एपिकोटाइल कहते हैं। यह क्या फॉर्मेशन करता है, प्लूम्यूल। ओके गाइज, अब जब कोटिलेडन एम्ब्रियोनल एक्सिस के बेलो रहना, बेलो रहेगा तो हम उसको हाइपोकोटाइल कंडीशन कहते हैं। यह क्या प्रोड्यूस करने में सहायता करता है, रेडिकल, रेडिकल के फॉर्मेशन में सहायता करता है। ओके गाइज, अब जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है, मैच्योर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है, तो उस mature each embryo dicot plant के एम्ब्रियो में क्या-क्या पाया जाता है, यह चीज़ें आपको देखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें क्या होता है, प्लूम्यूल होता है।
सेकंड रेडिकल होता है, थर्ड आपका कोटिलीडन होता है, कोटिलीडन, और फोर्थ आपका क्या है, इंडोस्पर्म। ओके गाइज, प्लूम्यूल जो है अब क्या होता है, प्लूम्यूल क्या करता है, प्लूम्यूल जो फॉर्मेशन करता है वह जो है आपका सूट का फॉर्मेशन करता है, सूट का फॉर्मेशन करता है। यह क्या करता है, सूट का फॉर्मेशन करता है। और यह जो डेवलप करता है वह आपका जो है कहाँ पाया जाता है, ये कंटेक्ट रहता है एपिकोटाइल, एपिकोटाइल से जो है डेवलपमेंट होता है, एपिकोटाइल के डेवलपमेंट होता है। और रेडिकल जो है आपका रूट का फॉर्मेशन करता है, रूट का फॉर्मेशन करता है, जो क्या होता है, यह आपका जो है हाइपोकोटाइल के, हाइपोकोटाइल से डेवलपमेंट में होता है, हाइपोकोटाइल से कंसिस्ट होता है। ओके गाइज, इसके बाद कोटिलीडन आपका यही जो है फॉर्मेशन करता है ना, हाइपोकोटाइल और एपिकोटाइल। इंडोस्पर्म क्या होता है, ये आपका न्यूट्रिटिव टिश्यू होता है, न्यूट्रिटिव टिश्यू होता है, जो करता है क्या है, न्यूट्रिशन स्टोर, फूड वगैरह स्टोर करने में सहायता करता है, फूड, फूड स्टोर करने में सहायता करता है। फूड का फॉर्मेशन कैसे होता है, फूड स्टोर करने में यह सहायता करता है, लॉन्ग टाइम में यह फूड को स्टोर करता है। और इसका यूज होता है आफ्टर सीड जर्मिनेशन या तो फूड के रूप में ह्यूमन बीइंग अनेक जो है इकोनॉमिकली पर्पसेज यूज होता है। ओके गाइज, तो यह सब पार्ट आपका जो है पाया जाता है डाइकोट, डाइकोट एम्ब्रियो में, डाइकोट एम्ब्रियो में पाया जाता है। अब यह कैसे कैसे होता है, यह इन सब।